हिलो फ्रेंट्स मैं हुु छाया और मेरे किचिन में आपका सुआगत है आज हम वरत में खाने के लिए बहुत ही क्रिस्πी और टेस्टी नाश्टा बनाएंगे साथ में वरत में खाने वाली चटनी भी बनाएंगे आप इसे वरत में तो बना ही सकते हैं पर अगर बारिश का मुसम हो और आपको कुछ गर्मा गरम चटपटा खाने का मन करें तो आप इसे आसानी से बना सकते हैं तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम आधा कप साबुदाना लेंगे ये मीडियम साइज का साबुदाना है जिसकी हम खिचडी और खीर बनाते हैं इसे अब हम मिक्सी जार में डाल कर पीस लेंगे इस प्रकार से साबुदाने को हमने पीस लिया है सूजी के जैसा हलका दरदरा रखते हुए हमें इसे पीस कर त्यार करना है तो अब हम इसे एक mixing bowl में निकालेंगे और अब हम इसमें डालेंगे तीन medium size के उबले हुए आलू जिसे मैंने greater की साहिता से grate कर लिया है साथ में डालेंगे आधा कब भुनी हुई मुमफली का पाउडर एक हरी मिर्श बारिक कटी हुई वन टीस्पून ग्रेटेड अद्रक छेज से साथ बारिक कटी हुए कड़ी पत्ते थोड़ा सा हराधनिया बारिक कटा हुआ स्वात के अनुसार नमक डालेंगे हाफ टीस्पून जीरा वन टीस्पून चीली फलेक से तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे अगर आप व्रत में इसमें से कोई चीज नहीं כातें तो आप उसे स्कीप भी कर सकते हैं और अगर आप इसे व्रत के लिए नहीं बना रहें तो आप इसमें और भी मसाले डाल सकते हैं mix करने के बाद अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका semi soft आठा लगा कर तियार कर लेंगे पानी हमें इसमें ज्यादा नहीं डालना है जितना लगेगा उतना ही हम इसमें पानी डालेंगे तो इस प्रकार से सेमी सॉफ्ट रखते हुए हमने इसका आठा लगा लिया है अब हम इसे 10 मिनिट के लिए छोड़ देंगे और अब हम इसके लिए चटनी बनाएंगे चटनी बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे 1 फोर्थ कप ग्रेटेट फ्रेश कोकोनट फ्रेश कोकोनट आपके पास नहीं है तो आप इसमें सुखे नारेल को ग्रेट करकर भी ले सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे 3 टेबल इस्पुन भूनी हुई मूमफली आधा इंच अद्रक दो छोटी हरी मिर्ज थोड़ा सा हरा धनिया वनफोर्थ का फ्रेश और गाड़ा दही वनफोर्थ का पानी डालेंगे चटनी की कंसिस्टेंसी आप अपने अनुसार रख सकते हैं स्वात के अनुसार नमक डालेंगे और अब हम इसे ग्राइंड करके एक बाउल में निकालेंगे तो चटनी को हमने बना लिया है अब हम इसके लिए एक तड़का बनाएंगे तड़का पिन में वनटे स्पून तेल डालेंगे तेल के गरम होने के बाद गेस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और अब हम इसमें डालेंगे हाफ टेस्पून जीरा एक लाल या हरी मिर्श बारिकटी हुई 6-8 कड़ी पत्ते तड़के को अब हम तुरंत चटनी के उपपर डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे तो चटनी बन कर त्यार है अब हम इसे अलग रखेंगे आटा भी 10 मिनिट में अच्छे से सेट हो गया है अब हम इसे थोड़ा सा मसलते होई चिकना कर लेंगे और अब हम इसे दो भागों में बाट लेंगे और अब हम इसे अच्छे से प्रेस करते होई दो रोल बना कर त्यार कर लेंगे हमें अच्छे से दबाते हो इसका रोल बनाना है ताकि काटते समय ये टूटे नहीं तो दोनो रोल हमने बना लिये हैं अब हम इसे तुरंट भी काट सकते हैं पर हम इसे 5-7 मिनट के लिए फ्रीजर में सेट करने के लिए रखेंगे पाँच मिनट बाद रोल को फ्रीजर से हमने बहार निकाल लिया है अब हम इसे कट करेंगे दोनों रूल को हमने काट लिया है अब हम इसे फ्राइ करेंगे अगर आप इसे एक साथ फ्राइ नहीं करना चाहते हैं तो इसे किसी भी डबे में पेक करके फ्रीज में रख सकते हैं और इसे अगले दिन निकाल कर भी फ्राइ करकर यूज़ कर सकते हैं अब हम इने फ्राइ करेंगे फ्राइ करने के लिए आधे कप तेल को हमने गरम कर लिया है फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे मीडियम फ्लेम पर हम इने गोल्डन कलर आने तक फ्राइ करना है कुछ देर हम इसे ऐसे ही फ्राय होने देंगे जब नीचे से ये गोल्डन कलर के दिखने लगेंगे तो अब हम इने पलड देंगे और दोनों साइट से हम इसे गोल्डन कलर आने तक अच्छे से फ्राय होने देना है बीना साबूदाना भीगोवे बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी रेसिपी वन कर त्यार होती है इससे आप एक बार जरूर ट्राय करें तो दोनों साइट से अच्छा सा कलर आने के बाद अब हम इसे निकाल लेंगे और गर्मा गरम इसे चटनी के साथ सर्व करेंगे क्रिस्पी और टेस्टी वन कर त्यार होते हैं इन्हें आप एक बार जरूर ट्राय करें वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें फेमली और फ्रेंड्स में शेयर करें और चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू